नमस्ते, मैं हूँ सीमा, अ लाइफ कोच, और आज मैं बात करने वाली हूँ purpose of life. जनरली ये हमारे सबके दिमाग में चलता रहता है कि हमारा पर्पस क्या है लाइफ का। कई बारी लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं, कई बारी पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपी इसीलिए लेते हैं कि वो जानना चाहते हैं कि उनका पर्पस क्या है लाइफ का, उन्होंने क्यों जन्म लिया है, वो यहाँ क्यों आए हैं। अगर हम आध्यात्मिक दृष्टि से बात करें तो हम ये बात करते हैं सभी, हमें उस परमपिता को प्राप्त करना है या we have to reach renunciation. पर क्या Actually हम सब वही पर्पस के लिए काम कर रहे होते हैं? इसका आंसर बिल्कुल नो है, क्योंकि पर्पस वही पर्पस नहीं होता और पर्पस लाइफ मीनिंगलेस होती है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी लाइफ में क्योंकि कोई पर्पस नहीं है इसलिए वो बहुत ही डिप्रेस्ड फील करते हैं, बहुत ही अकेला फील करते हैं और लगता है कोई उनके अचीवमेंट ही नहीं है लाइफ में। तो पर्पस हमें लाइफ को, हमारी लाइफ को एक मीनिंग देता है, हमें कुछ करने की इच्छा पैदा करता है और जब वो एप्रिसिएशन मिलती है उस को अचीव करके तो फिर वो फर्दर हमारा पर्पस डिफाइंड हो जाता है। अब आपने ये देखा होगा कि पर्पस हम कैसे ढूंढें अपनी लाइफ के। कई बार तो हमें गॉड गिवन गिफ्ट ही होती है, वो हम लेके पैदा हुए होते हैं अपने पूर्व जन्मों से, उस लाइफ में हम पूरा नहीं कर पाए थे इसलिए वो इन्नेट क्वालिटीज़ होती हैं और उस लाइन में हम अपने आप चले जाते हैं। और कई बारी जब हम किताबें पढ़ते हैं, when we read books, so reading is one way to find your purpose. जब आप फिक्शन पढ़ते हो या कुछ और पढ़ते हो तो उनके कैरेक्टर से अपने आप को कनेक्ट करते हो और आपको लगता है कि जो ज़िंदगी वो जी रहे हैं कहीं ना कहीं हम भी उस तरह की ज़िंदगी जी रहे हैं या हम ऐसी ज़िंदगी जी सकते हैं और ऐसा जिएंगे तो क्या होगा। तो केवल किताबें पढ़ने से ही हम उस चीज़ से कनेक्ट कर पाते हैं और अपने पर्पस को ढूंढ लेते हैं। और कई बार ये भी देखा गया है कि जिन साइकोलॉजिस्ट ने ये रिसर्च करी, जो बच्चों को, जो टीनेजर्स को बाइबल पढ़ने को दी गई बाहर, तो उनका पर्पस बिल्कुल ही अलग हो गया लाइफ का। They had some purpose in life जिनको कुछ भी नहीं दिया गया था। और पर्पस डिफाइन करता है हमारा एक्सपोजर कितना है लाइफ में। जब हम ज़्यादा लोगों से मिलते हैं, हमारा इंटरेक्शन ज़्यादा होता है तो हमें अपना पर्पस मालूम पड़ जाता है। वरना मैंने देखा है पुरानी जो औरतें होती थी वो किचन के अलावा बाहर ही नहीं निकलती थी, क्योंकि उनका पर्पस ही वही होता था, to feed the family, and it kept them happy. बात यह है कि जो आपका पर्पस है, अगर आप आ, पुराने ज़माने की बात करते हैं, to tending the family, to feed the family is purpose and that is keeping you happy, good, go ahead. But मैंने जनरली देखा कि कहीं ना कहीं उनके अंदर कहीं कंपैरिजन होता है आज की जनरेशन से और उनको लगता है कि हमने कुछ भी लाइफ में अचीव नहीं करा है, जबकि आज की लाइफ में लोग बहुत कुछ अचीव कर रहे हैं। मेरे हिसाब से अगर आप खुश हैं उस चीज़ में तो do it, that is the sole purpose. जब एक बच्चा पैदा होता है, एक माँ को एक बच्चा जन्म देती है माँ, तो उसका पर्पस हो जाता है उसको बड़ा करना, उसी में ही वो अपनी ज़िंदगी निकाल देती है। और जिन माओं के बच्चे अब नॉर्मल होते हैं या कोई भी उनके अंदर डिफॉर्मिटी होती है, तो उनका लाइफ पर्पस वही बच्चों को संभालना, उनको करना हो जाता है। And that is the sole goal, एक पर्पस। और जिन लोगों ने लाइफ में सब कुछ अचीव कर लिया होता है, बच्चे सेटल हो जाते हैं और कुछ करने को नहीं होता, तो मैंने देखा वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं, ज़्यादा कंप्लेनिंग होते हैं, क्योंकि कुछ लाइफ में गोल ही नहीं अचीव करने के लिए। उनके लिए सिर्फ ये था बच्चे बड़ा कर दिए, बच्चे बड़े हो गए, बच्चे चले गए अपने, then what. Purpose आपका आता है जब कोई आप किसी कम्युनिटी में जाते हैं, उनके साथ काम करते हैं, आप देखते हैं कि कैसे क्या हम कर सकते हैं। जब हम कोई चीज़ देखते हैं, कोई टेलीविज़न प्रोग्राम देखते हैं, कोई मूवी देखते हैं, उससे भी हमें अपने पर्पस ढूंढने में मदद मिलती है। क्योंकि जब मैं मदर टेरेसा को कई बार देखती थी तो मैं अपने आप को विजुलाइज करती हूँ कि if I become like that then what. उसने सब कुछ डोनेट किया, उसने सेल्फलेस होके सबकी सेवा करी। तो आपके लिए एक रोड मैप होता है, एक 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 एग्जाम्पल होता है जिसको आप फॉलो कर सकते हो। ये लगती छोटी बातें हैं लेकिन पर्पस डिफाइन करती हैं। ये भी रिसर्च हुई है, जो ग्रैटिट्यूड में रहते हैं, जिनको अच्छा लगता है सेवा करना, अल्ट्रुइज्म में रहते हैं, जो फिलेंथ्रोपिस्ट होते हैं, उनका पर्पस कुछ और ही हो जाता है। वो दूसरों के लिए करके ही उनको मज़ा आता है और उनके तरह तरह के रास्ते निकल जाते हैं। और कई बार ही पर्पस कैसे मिलता है मालूम है? अगर आपने बहुत ज़िंदगी में पेन्स देखे हों, आपको लोगों ने मिसअंडरस्टैंड किया हो, या आपके साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हो जब you were grossly frustrated and you were very sad in pain, nobody was understanding you, you get the purpose to help people out with what you have undergone, they should not undergo. तो ये पर्पस है लोगों की सेवा का। ये बहुत बड़ी सेवा है जब हम इस तरह के पर्पस को लेके काम करते हैं, कितनी ही जीवन को जीवन को बचा लेते हैं। अब जैसे मैंने कल ही कंगना रनौत का एक वीडियो डाला था, उनका पर्पस कैसे डिफाइन हुआ। She is not bothered about film line at all, how how they will take her, क्योंकि वो उस जर्नी से निकली, उन्होंने वो सब कुछ देखा, ड्रग्स में क्या होता है क्या नहीं होता, तो she is taking stand for it.
आपको एक पर्पस मिल जाता है जब आप उस सिचुएशन में से होते हो तो लोगों को हेल्प करने का। पर्पस वो पर्पस नहीं है जो हम सोचते हैं कि हमें भगवान को प्राप्त करना है और बहुत बड़े पर, जो हमारे पर्पस होते हैं वो बहुत दूर की चीज़ें हैं। लेकिन अगर हमारे जो गोल्स होते हैं वो शॉर्ट टर्म होते हैं, जैसे वेट लॉस करना, जैसे मुझे कोई रेजोल्यूशन मैंने लिया उसको पूरा करना, पर गोल्स होना भी अच्छा होता है। जैसे मैं अपने लिए रोज़ एक गोल बनाती हूँ कि मुझे ये करना है, तो मैं उस गोल से नेक्स्ट टाइम उसको अच्छा करने की कोशिश करती हूँ, तो मेरी सारी एनर्जीज उसमें लगी रहती है। So having some meaning, some purpose, finding in small things, reading good books, being in a company, या आपने कुछ ऐसा सहन किया होता है, देखा होता है, उससे भी आपको पर्पस मिलता है। You just have to be alert and conscious about things around you and you will be able to find your purpose. आपको कुछ कुछ कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इन्वॉल्व होने की ज़रूरत है और कॉन्शियस होने की ज़रूरत है। आपके सामने आ जाएगा, चाहे आपके पास स्पेशल गिफ्ट हो, चाहे कोई किताब आप पढ़ो, चाहे आप लोगों से मिलो, चाहे आप उस पेन में गए हो, या आप कोई सेवा करते हो, या फिलेंथ्रोपिस्ट हो, कुछ भी हो सकता है। पर्पस आप कहीं से भी ले सकते हैं and that keeps you enriched, happy, fulfilled, contained, and that keeps you going. Sitting idle at home, not doing anything will always frustrate you. So find your purpose in your own surroundings. You will be happy and you will also be able to find if you are alert. Just thinking कि मुझे मेरा क्या पर्पस है, मेरा क्या पर्पस है, ऐसे पर्पस नहीं मिलता है। You have to get involved, you have to see yourself कि मेरे अंदर क्या क्वालिटीज़ हैं, और जब आपकी क्वालिटीज़ लोग अप्रिशिएट करते हैं तब हमें समझ में आता है अरे I have this and I can you know further उसको मैं एनहांस कर सकती हूँ और कर सकता हूँ। I think hope you understand what purpose we are looking for. It is not a very big term जो हमने पर्पस बना दिया है लाइफ का, वो नहीं होता है जनरली। आप ढूंढिए अपने आसपास में, ये छोटी छोटी चीज़ों से आपको अपना पर्पस मिल जाएगा। Thank you for listening to me. Your Seema. Thank you.